तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, आपको पता होगा दोस्तों अगर whatsapp पे कोई आपको अगर इमेज भेजता है या वीडियोस भेजते हैं या कोई डॉक्यूमेंट्स भेजता है, बट अगर आप इमेज भेजता है कोई आपको, आप जाके अपनी गैलरी में देख सकते हैं कि आपको वहां पर whatsapp पे किसी ने इमेज या वीडियोस भेज दी है, आप बाद में भी जाके चेक इजीली फाइंड कर सकते हैं। बट अगर आपको ये देखना हो किसी ने आपको क्या डॉक्यूमेंट्स भेजे थे वो भी whatsapp के अंदर कैसे मिलेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना होता था, आपको जाना होता था अपने फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको वहाँ पर whatsapp के फोल्डर में जाना होता था एंड वहाँ पर मीडिया में जाके आप वहाँ पर अपने whatsapp के डॉक्यूमेंट देख सकते थे। बट अगर आपने कुछ दिनों से नोटिस करा हो, अगर आप अपने फाइल मैनेजर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको whatsapp का फोल्डर नहीं मिल रहा है। अगर आपने अभी तक चेक नहीं करा है तो अभी आप मेरी वीडियो को पॉज करें, पहले जाके देखें, आपको वहाँ पर whatsapp का फोल्डर नहीं मिल रहा हो। अगर आपके साथ भी ये सिचुएशन है तो आगे आपको मैं वीडियो में बताने वाला हूँ आपको कैसे वो whatsapp का फोल्डर मिलेगा, या बोल सकते हैं कैसे आपने whatsapp के फोल्डर को देख पाएंगे फाइल मैनेजर में और उसके अंदर को डेटा को कैसे एक्सेस कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मोबाइल में whatsapp के फोल्डर को ढूंढ पाएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर ले सकता हूँ अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी आने पर दोस्तों अगर आपको किसी ने कोई whatsapp पे इमेज या वीडियो भेजी है तो आपको यहाँ गैलरी में आराम से उसका फोल्डर मिल जाएगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर whatsapp की इमेज की फोल्डर आपको दिख रहा है। बट यह है कि किसी किसी को गैलरी में भी ये फोटोज़ या फोल्डर नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए भी आगे सोल्यूशन यही है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर जाना है आपको अपने मोबाइल के फाइल मैनेजर पर। फाइल मैनेजर पर जाने के बाद आपको यहाँ जाना है इंटरनल स्टोरेज पे। इंटरनल स्टोरेज में जाने के दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखते थे तो यहाँ पर आपको कहीं भी यहाँ पर whatsapp का फोल्डर पहले यहाँ पर मिल जाता था और उसके अंदर आपको सारी डिटेल मिल जाती थी। बट अभी ये whatsapp का फोल्डर यहाँ से हट चुका है, अब यहाँ पर किसी को whatsapp का फोल्डर नहीं मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो उसके अंदर भी मीडिया फाइल्स नहीं मिल रही है। तो उसके लिए आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ जाना है आपको आपके मोबाइल में एंड्रॉयड नाम के फोल्डर में। ये सब एंड्रॉयड मोबाइल में होता है, ये बोल सकते हैं जितने भी फाइल मैनेजर होंगे आपको सबके अंदर ये फोल्डर मिल जाएगा एंड्रॉयड नाम से। आपको इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर मीडिया वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप यहाँ मीडिया वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पर आपको जाना है कॉम डॉट whatsapp, आपको दिख रहा होगा कॉम डॉट whatsapp वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे, अब ये नॉर्मल whatsapp वाला फोल्डर जो आपका बाहर आता था अब यहाँ पर आपको मिल रहा है। आपको इस whatsapp वाले फोल्डर में जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है मीडिया के अंदर। मीडिया के अंदर आपको सारे फोल्डर्स मिल जाएंगे, WhatsApp images, WhatsApp document, WhatsApp voice note, WhatsApp stickers, WhatsApp videos, WhatsApp audio, WhatsApp animated GIF, WhatsApp profile photos और वॉलपेपर। अगर आपको whatsapp के इमेजेस चाहिए तो आपको whatsapp इमेजेस पे जाएंगे तो सारी इमेज आपको यहाँ मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको सेंड पे जाना है तो सेंड वाले भी मिल जाएंगे जो आपने भेजे हैं, और ऐसे ही यहाँ पर कोई प्राइवेट से रिलेटेड होंगे तो वो मिल जाएंगे आपको। यहाँ पर अगर आपने whatsapp डॉक्यूमेंट्स पे जाएंगे तो सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे जो कि आपको बाहर कहीं इजीली नहीं मिलते, उनको सर्च बड़ा मुश्किल से करना पड़ता। तो मेन चीज़ आपको यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पर जो आपने प्राइवेट में रखे होंगे वो प्राइवेट में भेजे होंगे वो आ जाएंगे, या आपने किसी को सेंड करेंगे होंगे तो वो आ जाएंगे।
ऐसे ही यहाँ पर सारे नोट्स आपको दिख जाएंगे। व्हाट्सएप से रिलेटेड मतलब एक एक चीज़ whatsapp की सब आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो यही था ये दोस्तों, ये जो अपडेट है एंड्रॉयड 11 में जितने भी हो चुके हैं या बोल सकते हैं एंड्रॉयड 11 के वर्जन पे जितने भी मोबाइल या उससे अपर लेवल पे है सब पे यही ऑप्शन आ गया है। प्राइवेसी या सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी कुछ हुआ हो तो चेंजेस हो चुका है। अब आपको whatsapp का फोल्डर एंड्रॉयड के अंदर ही मिलने वाला है। ये लेटेस्ट नए चेंजेस आए थे। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आई तो मुझे डिसलाइक भी करके भी ज़रूर बताएंगे आपको क्यों नहीं पसंद आई। और अगर आपको कुछ लगता है मेरी कुछ वीडियो में कुछ कमी हो तो मुझे आप कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। और हो सके तो मेरी वीडियो को कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी या नहीं लगी। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।